हाँ जी, तो अब हम आते हैं national income पर एक्सपेंडिचर मेथड पर। देखिएगा, national income कैलकुलेट करने के लिए तीन मेथड होते हैं हमारे पास में, इनकम मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड और एक होता है हमारा आउटपुट मेथड, या फिर उसको हम, उसी को हम वैल्यू एडिशन मेथड भी कहते हैं, प्रोडक्शन मेथड भी कहते हैं। वो एक ही बात है, आउटपुट मेथड, प्रोडक्शन मेथड या वैल्यू एडिशन मेथड, वो एक ही मेथड है। एक एक्सपेंडिचर मेथड और इससे पहले हो चुका हमारा इनकम मेथड। देखिएगा, एक्सपेंडिचर मेथड आप तीनों में से किसी भी आप मेथड को आप अप्लाई करें, इससे आपका national income आपका सेम ही आएगा, डिफरेंट रिजल्ट आपका नहीं आएगा। तो आप किसी से भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। एग्जाम्स में क्या होता है, स्पेसिफाइड हो जाता है कई बार कि आप एक्सपेंडिचर मेथड एक्सप्लेन करो या फिर वैल्यू एडिशन एक्सप्लेन करो, इसलिए तीनों ही मेथड आपको आना जरूरी है। बात करता हूं यहां पर मैं एक्सपेंडिचर मेथड। तो सवाल यह है कि सर इनकम मेथड का तो मतलब समझ में आ गया था, national income निकाल रहे हैं हम, national income निकाल रहे हैं मतलब रेजिडेंशियल की इनकम निकाल रहे हैं, तो उनकी इनकम को पता करके जोड़ा जाएगा तो इनकम मेथड से national income आ जाएगा। लेकिन एक्सपेंडिचर मेथड से कैसे, ख-, किसी खर्चों से हम राष्ट्र की आय कैसे पता कर सकते हैं? मेरी बात जरा समझने की यहाँ पर आप कोशिश करेंगे, इसी को जरा समझने की आप कोशिश कीजिए कि क्या होता है एक्सपेंडिचर मेथड। एग्जाम्पल समझाने की कोशिश करता हूं मैं। देखिए, एक किसान जो है वो वीट प्रोड्यूस करता है, एक किसान वीट, अ, बनाता है और उसके भी अपनी एक वीट लगाने की अपनी एक कॉस्ट आती है। वीट बनाया और उसने क्या करा कि एक वीट को मान लो कि सौ रुप-, पाँच सौ रुपए में बेच दिया वीट। किसको बेच दिया वीट? एक मिलर को, एक आटा चक्की वाले को बेच दिया वीट। उसने क्या किया, पाँच सौ रुपए कितने बेचा इसने, इसको पाँच सौ रुपए में बेच दिया। ठीक है, चलो पाँच सौ रुपये लगाया और इसने क्या करा, इसको हजार रुपए में बेच दिया, इसको हजार रुपए में बेच दिया। अब इसने क्या किया, इसने एक बेकरी वाले को बेच दिया, सेम वही गेहूं पीस करके इसने आटा बनाया और इस पाँच सौ का इसने गेहूं प्रोड्यूस करा, मतलब कि जमीन उमीन और, अ, फर्टिलाइजर वगैरह में खर्चा आया, पाँच सौ रुपये में हजार रुपये का इसने बेच दिया। ठीक है, और यही हजार रुपये की जो अब इसने क्या करा, इसको पीसा वीट को और इसने इसको जो है, अ, पंद्रह बारह सौ रुपये में आगे बेच दिया। आगे बारह सौ रुपये में किसको बेच दिया, बेकरी वाले को। बेकरी वाले ने क्या करा, इसका ब्रेड बनाया इसी आटे का, और इसको दो हजार रुपए में बेच दिया। क्लियर है जी? अब आप मेरी बात समझिएगा, एक फाइनल कंज्यूमर आता है, कितने में इसको मिलेगा? इसने दो हजार में बेचा है, ठीक है। तो कंज्यूमर को कितने में मिला ये? कंज्यूमर में ये दो हजार रुपये को मिला। तो जब दो हजार रुपये में इसको बेचा है, बारह सौ में, बात को समझिएगा कि इसने वीट पाँच सौ का बनाया और हजार रुपये में इसको बेचा, ठीक है। मैं आप कंफ्यूज हो जाएंगे इस पर थोड़ा सा, मैं इसको ऐसा कर देता हूँ, इसे सेल करा कितने, ठीक है चलिए, हजार रुपये में इसको सेल करा, इसने इसी को बारह सौ में आगे सेल कर दिया खरीद करके, आटा बना करके, और इसने आटे को क्या करा, ब्रेड में कन्वर्ट करके इसको आगे दो हजार में बेच दिया, ठीक है ना। ब्रेड में कन्वर्ट कर करके इसने इसको दो हजार रुपये में बेच दिया, किसको? कंज्यूमर को। अब जरा समझिएगा आप इस चीज को कि यहां पर वीट आपका एक इंटरमीडिएट गुड्स था, क्योंकि अभी इसने अपने प्रोडक्शन की बाउंड्री को क्रॉस नहीं किया था। ये जाकर के जो मिल है वहां पर ये फ्लोर बना, वीट आटा बना, क्लियर है, इस तरीके से यहां पर, और यहां से आकर के क्या बन गया ये, ये आपका ब्रेड बन गया। तो इस तरीके से सारे के सारे इसको हम क्या बोलेंगे, इस, इस एक्सपेंस को जो इसने वीट वाले ने जो एक्सपेंस किया, इसको हम इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर बोलेंगे, इंटरमीडिएट कंजम्पशन बोलेंगे, इसको इंटरमीडिएट कंजम्पशन बोलेंगे। फाइनल कंजम्पशन ये है, क्योंकि इसके बाद इसकी वैल्यू एडिशन नहीं होगी, कस्टमर इसको कंज्यूम करके इसको फिनिश कर देगा। तो यहां पर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि आप यहां पर देखिए किस किसने कितना कितना कमाया है, मैं इसकी बात कर रहा हूं, किस किसने कितना कितना कमाया है, उसकी कमाई। पांच सौ का बनाया था, हजार में बेचा, तो भाई साहब इसका जो इसने जो अर्न करा है पांच सौ रुपए इसने अर्न करा है, किसने? इस पर्सन ने, ठीक है, एक किसान ने, एक फार्मर ने कितना कमा लिया, पांच सौ रुपए कमा लिया। प्लस एक जो मालिक है जिसकी मिल है, उसने क्या करा, हजार रुपए का खरीदा था और इसने बारह सौ में बेच दिया। तो इस मालिक ने टाई वाई लगा करके बिल्कुल सेठ की तरह इस मालिक ने क्या करा, कितना कमाया, हजार में खरीद के किसान से और बारह सौ में बेचा, इसने दो सौ रुपये कमाया। क्लियर है जी, मेरी बात समझ रहे हो? यहां तक चीजें क्लियर है या नहीं आपको बताइए जरा। अब आप यहां पर देखेंगे इसके बाद इसने कितने बेचा, दो हजार रुपये में इसको बेच दिया ब्रेड बना करके, तो इसने यहां पर कितना कमा लिया, आठ सौ रुपये कमा लिया। मेरी बात समझे? और पांच सौ रुपए ये पीछे, इस पांच सौ तो किसान ने कमाया, लेकिन जो किसान ने पांच सौ रुपए खर्च किए थे वो पीछे जो भी लोग थे, जो भी कर्मचारी, जो खेत में मजदूर, जो काम करने आए थे, जो फर्टिलाइजर लिया, ये पांच सौ रुपये जो उसके ऊपर खर्च हुआ तो पांच सौ रुपये उसकी कमाई हुई। तो टोटल कमाई कितनी हो गई है, कितने लोगों की? किसान के, उस चक्की वाले के, ब्रेड वाले के, और जो पीछे फर्टिलाइजर वगैरह जो मजदूरों ने काम करा, टोटल कमाई कितनी हो गई? हजार और हजार, टोटल कमाई कितनी हो गई? दो हजार हो गई। अगर मैं सीधा फाइनल एक्सपेंडिचर को ही ले लेता दो हजार, तो मुझे इन अलग-अलग लोगों की इनकम को लेने की नीड नहीं होती। दो हजार रुपए में ही सबकी आमदनी है। अब आप मान लीजिए कि कमाने वाला तो मैं भी हूं, कमाने वाला मेरा स्टाफ भी है जो आपसे बात करता है या आपके जो प्रॉब्लम सुनता है या फिर आपको जो भी गाइड करता है, मेरा स्टाफ भी कमा रहा है। तो आप मेरी भी इनकम लोगे, मेरे स्टाफ की भी सेपरेट इनकम लोगे, और उसके बाद जो आगे स्टाफ है उसकी भी इनकम लोगे। उससे बेटर क्या है कि फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जो है आपकी फीस जितनी भी है जो आपने मुझे पे करा उसी को ले लेंगे, तो उसमें मेरी भी इनकम है, उसी फीस से मैं पीछे भी पास करता हूँ। क्लियर है? तो उसी फीस से वो भी आगे पीछे कहीं खर्च करता है। तो अगर फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का अगर अमाउंट ले लिया जाए, फाइनल एक्सपेंडिचर अमाउंट ले लिया जाए, तो पीछे चेन में जाने की नीड नहीं होती है। मेरी बात समझे नहीं समझे? एक दवाई का अगर मैं कीमत ले लेता हूं, मैंने एक दवाई पर इतने रुपए खर्च किए, तो इसमें मेरा जो मेडिकल शॉप है जिससे मैं दवाई लेकर आया था, वो मेडिकल शॉप वाले का भाई पैसा है, उसमें जो है जो ट्रांसपोर्टेशन है, जो फिर फार्मेसीज है, उन सबकी इनकम उसके अंदर शामिल हो जाती है ना। अगर मैं यहां पर गड़बड़ क्या जाएगी, अगर मैं इंटरमीडिएट लूंगा तो क्या होगा, मैं पांच सौ रुपए ये भी ले रहा हूं, इंटरमीडिएट ले रहा हूं मैं, हजार रुपए ये भी ले रहा हूं, बारह सौ ये भी ले रहा हूं और दो हजार रुपए ये भी ले रहा हूं। इस हिसाब से तो दो हजार, तीन हजार, चार हजार और सैंतालीस सौ रुपए मेरा बन जाता है। अगर मैं इंटरमीडिएट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को कंसीडर करता हूं तो सैंतालीस सौ, क्या लोगों ने सैंतालीस सौ कमाया? बिल्कुल नहीं कमाया। इसको जब दो हजार कस्टमर ने पे करा था ना, इसने पीछे बारह सौ पे करा था। इस बंदे की कमाई सिर्फ कितनी हुई है? आठ सौ रुपए कमाई हुई है इस बंदे की। ये जो बारह सौ रुपए इसके पास में आया ना, इसने पीछे कितना पे कर दिया था? हजार रुपए पे करा था पीछे, इसकी कमाई सिर्फ दो सौ रुपए हुई है। और यहां पर इसने पीछे पांच सौ पे करा था, तो इस किसान की कमाई पांच सौ हुई है, और पांच सौ रुपए किसान ने इसको पे करा, उसकी कमाई कितनी हुई? पांच सौ हुई। मेरी बात सुनो, एक्चुअल में लोगों ने दो हजार ही कमाए ना कि सैंतालीस सौ कमाए। इसलिए हम इंटरमीडिएट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को ना लेकर के हम फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर लेते हैं, क्योंकि इंटरमीडिएट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में रिपीटेशन आ जाती है। क्लियर है? इस हजार रुपए में इसकी पहले पांच सौ ले, फिर हजार रुपए लिया, तो हजार रुपए में इस पे पांच सौ रुपए भी तो इंक्लूड है, तो रिपीट इसकी रिपीट इसकी दो बार आमदनी आ गई। बारह सौ रुपए में तो ऑलरेडी हजार रुपए आ चुका है, तो रिपीटेशन आ जाता है। इसलिए हम इंटरमीडिएट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ना लेकर के फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर लेते हैं। क्लियर है जी? ये बातें समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए जरा।
डन, ये समझ में आ गया। अब मैं आपको, तो इसीलिए अगर मैं खर्चों को ले लूं तो लोगों की आमदनी जुड़ के आ रही है या नहीं आ रही है, इसलिए आप इनकम मेथड से national income निकालिए या फिर आप एक्सपेंडिचर। सर क्वेश्चन नंबर 9 में डाउट है, यस सर, हाँ मैं बिल्कुल उस पर आऊंगा, पहले हम आज इस टॉपिक को कर लेते हैं, लास्ट में मैं आपका क्वेश्चन नंबर 9 भी ले लूंगा इनकम मेथड का, ठीक है जी। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई बताइए, आगे समझ में आपको ये? तो चलिए अब हम आते हैं किस चीज के ऊपर, एक्सपेंडिचर मेथड। और सबसे पहले क्या कहता है, एक्सप्लेन द। अब देखिए एक्सपेंडिचर मेथड में मैं न्यूमेरिकल्स पे जरूर आऊंगा, लेकिन न्यूमेरिकल्स पे आने से पहले एक फॉर्मेट को पढ़ना पड़ेगा। जैसा इनकम मेथड का आपके पास में एक एक्सपीरियंस है कि पहले हमने फॉर्मेट को पढ़ा, फॉर्मेट हमने दिमाग में बिठाया, उसके बाद हमारे लिए आगे का प्रोसेस बहुत आसान हो गया था। यहां पर भी आप पहले फॉर्मेट को पढ़ेंगे, क्लियर है? तो सबसे पहले आइए एक्सप्लेन द एक्सपेंडिचर मेथड। क्या है एक्सपेंडिचर मेथड, पहले इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं। Factor income earned by the factor of production is spent in the form of the expenditure on purchase of goods and services produced by firm. Firm जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करती है उस पर को खरीदने पे जो भी हम खर्चा करते हैं ये हमारा एक्सपेंडिचर होता है। This method measure the national income as the sum of the total final, repeat देखिएगा, सिर्फ एक्सपेंडिचर बोलने से बात नहीं बनेगी, एक्सपेंडिचर हम इंटरमीडिएट गुड्स पे भी करते हैं और फाइनल गुड्स पे भी करते हैं। तो total final expenditure incurred by the household. अब ये फाइनल एक्सपेंडिचर कौन कौन करता है भैया? एक हाउस होल्ड, हाउस होल्ड मतलब एक परिवार करता है या नहीं करता है? आपने आज पूरे दिन में बहुत सारे फाइनल अपने एक्सपेंडिचर किए होंगे। क्या क्या आप दूध लेकर के आए, आपका फाइनल एक्सपेंडिचर था। अगर आप कोई मेडिसिन लेकर के आए घर के कंजम्पशन के लिए तो वो आपका फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर था। बहुत सारी चीजें, सब्जी लेकर के आए, ये आपका फाइनल। एक तो एक हाउस होल्ड तो आप अपने घर के लिए कोई अगर फर्नीचर आज लेकर के आए हैं तो ये आपका फाइनल एक्सपेंडिचर है। तो एक हाउस होल्ड तो करता ही है ये। बाय हाउस होल्ड एक बिजनेस भी करता है भाई, यही बात नहीं करोगे बिजनेस नहीं करता है, बिजनेस सारा सामान इंटरमीडिएट ही होता है। अब एक बताओ, आप देखते हो एक मेडिकल की शॉप पर अगर उसने रेफ्रिजरेटर लगाया, फ्रिज लगा रखा है, दवाई तो कुछ इंजेक्शन ठंडी रहे तो फ्रिज तो उठा के नहीं बेच देगा, आगे बेचेगा तो उसमें से इंजेक्शन ही निकाल करके, तो रेफ्रिजरेटर उसके लिए क्या है, कैपिटल गुड्स है, तो वो उसके लिए फाइनल एक्सपेंडिचर हो गया है। अब इसके ऊपर जो है और कोई एक्सपेंडिचर नहीं करेगा। तो एक बिजनेस भी फाइनल एक्सपेंडिचर करता है। जो बिजनेस के अंदर जो प्लांट एंड मशीनरी होती है ना, बिजनेस उससे प्रोडक्ट बना करके प्रोडक्ट को बेचता है, प्लांट मशीनरी नहीं बेचती है अगर उसका प्लांट मशीनरी का बिजनेस ना हो तो।
क्लियर है? अब जैसे कोई चीनी बना, गन्ने से चीनी बनाने वाला कोई मिल है, ठीक है, तो वो क्या करेगी, वो सिर्फ चीनी ही तो बेचेगी, वो गन्ने, वो उस मशीन को तो उठा के नहीं बेच देगी। तो जो मशीन, जो एक कैपिटल गुड्स पे जो एक्सपेंडिचर होता है एक बिजनेस का, उस एक्सपेंडिचर को हम फाइनल एक्सपेंडिचर कहते हैं, क्योंकि उस पर वैल्यू एडिशन नहीं होता है। तो एक हाउस होल्ड के साथ साथ में कौन करता है, एक बिजनेस भी, एक बिजनेस फॉर्म भी करती है। भैया गवर्नमेंट ऑल्सो करती है, गवर्नमेंट क्यों नहीं करती है? नहीं करती क्या गवर्नमेंट? करती है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट कहाँ करती है? सरकारी स्कूलों में जो दवाइयां आपको मिलती है, क्या उसमें देखिए सरकार के ओर से, गवर्नमेंट के ओर से कोई भी चीज मुफ्त में जो जनता के वेलफेयर, पब्लिक के वेलफेयर के लिए उपलब्ध करवाई जाती है मुफ्त में सरकार की तरफ से पब्लिक के लिए, जो उसको हम गवर्नमेंट फाइनल एक्सपेंडि-, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कहते हैं। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूं, गवर्नमेंट क्या फाइनल एक्सपेंडिचर नहीं करती? गवर्नमेंट फाइनल एक्सपेंडिचर बिल्कुल करती है। गवर्नमेंट फाइनल एक्सपेंडिचर कैसे करती है? दो जगह करती है। एक तो फाइनल कंजम्पशन करती है। फाइनल कंजम्पशन क्या हो गया? जैसे कि आपको मैं बताता हूं, आपको अगर आप गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हुए तो मिड डे मील, ठीक है, मिड डे मील जो मिलता है बच्चों को खाने के लिए, बच्चों को पैसे नहीं लिए जाते ना, गवर्नमेंट वो सारे काम जो पब्लिक को फ्री में देती है, सोशल वेलफेयर के लिए करती है, उस एक्सपेंडिचर को गवर्नमेंट का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर माना जाता है। सरकारी अस्पताल में दवाइयों का मिलना, ये गवर्नमेंट फाइनल गवर्नमेंट का कंजम्पशन माना जाएगा। क्लियर है जी, बात समझे? सरकारी स्कूल में जो चौकों का इस्तेमाल करती है, वो चौक डस्ट जिससे लिखती है, ये क्या हो गया? ये गवर्नमेंट कंजम्पशन हो गया, गवर्नमेंट का कंजम्पशन हो गया। तो गवर्नमेंट सिर्फ कंजम्पशन ही नहीं करती है, मतलब सरकार सिर्फ और सिर्फ पब्लिक पर यही खर्चा नहीं करती है, और भी एक्सपेंडिचर है भैया। गवर्नमेंट जो है आ, कुछ इन्वेस्टमेंट भी करती है, गवर्नमेंट कुछ इन्वेस्टमेंट भी करती है। लाइक गवर्नमेंट क्या कर रही है, एक आ, जो है रोड बना रही है, मतलब कि एक हाईवे बना रही है, इसे टोल टैक्स उससे आएगा, उसकी रेवेन्यू होगी, तो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर भी करती है गवर्नमेंट। ठीक है, तो गवर्नमेंट भी सिर्फ एक हाउस होल्ड ही नहीं करता है फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, सिर्फ एक फर्म ही नहीं करती है, बल्कि गवर्नमेंट भी करती है। और फॉरेनर भी करते हैं। भैया विदेशी लोग जो हमारे यहाँ पे घूमने आते हैं कि वो एक्सपेंडिचर नहीं कर रहे, क्या उनका जो खर्चा है हमारे लोगों की आय नहीं बनेगी? पालिका में जाइए आप, लाल किले के आसपास जाइए आप, आपको वहां पर फॉरेनर घूमते हुए आपको दिख जाएंगे, मिल जाएंगे। तो क्या वो उस चीज को जो खरीद रहे हैं उसको बेचेंगे? वो बिल्कुल नहीं बेचेंगे, अपने यूज के लिए ले रहे हैं। क्या उनका वो फाइनल एक्सपेंडिचर नहीं है? बिल्कुल फाइनल एक्सपेंडिचर है। क्यों हम उसको ले रहे हैं जबकि विदेशी खर्च करें? भाई खर्च तो हमारे देश में कर रहे हैं, है तो हमारे लोगों की इनकम। बात समझे नहीं समझे? तो चार सेक्टर हैं जो कि एक्सपेंडिचर करती है। चार सेक्टर कौन कौन से हो गए बता दीजिए जरा फटाफट जल्दी से। एक सेक्टर कौन सा हो गया? एक हाउस होल्ड हो गया, ठीक है भैया। दूसरा कौन सा हो गया? दूसरा आप बिजनेस कह लीजिए या फिर आप फर्म कह लीजिए। तीसरा कौन सा हो गया जी आपका? तीसरा आपका गवर्नमेंट हो गया। और चौथा आपका भैया कौन सा हो गया? चौथा आपका जो है वो आपके फॉरेनर हो गए। ये चार लोगों के, चार लोग क्या करते हैं? एक्सपेंडिचर करते हैं। मेरी बात समझे? क्लियर है? अब चार लोग एक्सपेंडिचर करते हैं तो ये क्या कर रहा है? This total final expenditure is equal to the gross domestic product at market price. भैया जी मैं ये लिखा हुआ है, किताबों की भाषा है, किताबों में लिखा हुआ है। मैं आपसे एक बात ही कह देता हूं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये चारों का एक्सपेंडिचर जो है ना, ये gross domestic product at market price. लेकिन मैं आपसे ये कहता हूं कि वो जीडीपी एट एमपी भी हो सकता है, और सिर्फ यही नहीं, पॉसिबल ये भी है कि वो एनडीपी एट एमसी है, एमपी है। मतलब कि जो फॉर्मेट मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं, मैं फॉर्मेट में यही काम करने वाला हूं और कुछ नहीं करने वाला। मैं एक house hold final consumption expenditure लेने वाला हूं, मतलब कि एक जो है हाउस होल्ड का फाइनल एक्सपेंडिचर लेने वाला हूं, मैं फर्म का फाइनल एक्सपेंडिचर लेने वाला हूं, मैं गवर्नमेंट का फाइनल एक्सपेंडिचर लेने वाला हूं, मैं फॉरेनर्स का फाइनल एक्सपेंडिचर लेने वाला हूं। मैं इन चारों सेक्टर का फाइनल एक्सपेंडिचर को लूंगा। देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि इससे जीडीपी एट एमपी आएगा, इससे जीडीपी एट एमपी भी आ सकता है और इससे एनडीपी एट एमपी भी आ सकता है, मतलब कि दोनों में से कोई भी एक हो सकता है। अब आपका सवाल यह है कि सर हमें कैसे पता लगेगा कि आपका जो आप फॉर्मेट हमें दे रहे हैं वो जीडीपी एट एमपी निकाल के देगा या एनडीपी एट एमपी निकाल करके देगा। तो बच्चे ये मैं भी आपको फॉर्मेट बताऊंगा, एक जगह पर एक चीज देख करके आप बता सकते हो कि यह आपका जो निकला है वो जीडीपी एट एमपी निकला हुआ है या फिर आपका एनडीपी एट एमपी निकला हुआ है, उसको देखना पड़ेगा। आइए सीधा बिना टाइम को खराब किए आते हैं हम अपने फॉर्मेट पे और फॉर्मेट पे देखते हैं कि हमारा एक्सपेंडिचर मेथड का फॉर्मेट क्या है। चलिए, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, बात समझे? प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या कहता है ये? It refer to expenditure incurred by household and private non profit institution. देखिएगा ये कौन से खर्चे हैं जो हाउस होल्ड करती है और एक नॉन प्रॉफिट, जैसे लाइक एनजीओ, एनजीओ जो भी खर्च करती है ना एनजीओ खर्चे आप पता ही है ना, एनजीओ क्या होता है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो रहते हैं, ये एनजीओ जो खर्चा करते हैं उसको भी हम एक तरीके से क्या मानेंगे, उसको भी हम जो है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर मानेंगे। क्लियर है? ये प्राइवेट ही होता है, चाहे एक हाउस होल्ड करे चाहे वो एक एनजीओ करे। अगर आपको डायरेक्ट ये पॉइंट दिया हुआ है, कौन सा पॉइंट दिया हुआ है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, तो बात खत्म हो जाती है। अगर नहीं दिया हुआ तो आप बनाओगे household final consumption expenditure and non profit organisation final consumption expenditure, दोनों को मिला करके बनाओगे तब जाकर के आपका क्या बनेगा, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। तो प्राइवेट अलग है और हाउस होल्ड अलग है। प्राइवेट में हाउस होल्ड और आपका एनजीओ एक्सपेंडिचर दोनों ही आता है, लेकिन जब अगर आपका प्राइवेट नहीं दिया था दोनों मिला करके बनाओगे, अगर आपके पास प्राइवेट दे दिया तो दोनों में से किसी की नीड नहीं है। तो private final consumption expenditure, household final consumption expenditure plus private non profit institution, clear है? ये दोनों चीजें मिलकर के बनती है। सीधा यहाँ पर आपको एक फॉर्मूला दे दिया गया है, दे दे तो अच्छी बात है, नहीं दे तो आपको बच्चे बनाना पड़ेगा। क्लियर है जी, बात समझे? चलिए अब यहां पर क्या है, गवर्नमेंट फाइनल एक्सपेंडिचर। तो गवर्नमेंट फाइनल एक्सपेंडिचर में क्या रहता है इसके बारे में पूरा आपको, गवर्नमेंट फाइनल एक्सपेंडिचर क्या रहता है, intermediate consumption of government plus consumption paid by the government, direct purchase from the abroad for embassies, इन सब पे जाने की जरूरत नहीं है। आपके पास में सीधा सीधा एक पॉइंट रहेगा आपका, क्या ये पॉइंट आपके पास में मिलेगा, गवर्नमेंट फाइनल आपका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, सीधी सी बात है। Refer to the expenditure incurred by the general government on the various administrative service like defence. और सरकार जो डिफेंस पे खर्च कर रही है, जो सैनिकों की जो तनख्वाह दे रही है, वो क्या है, ये इसका फाइनल एक्सपेंडिचर है, ठीक है ना। लॉ एंड ऑर्डर, जो पुलिस पे, कानून पर, कोर्ट पे जो सरकार जो खर्चा कर रही है ताकि कानून व्यवस्था बनी रहे, देश में शांति बनी रहे। एजुकेशन पे जो खर्चा कर रही है, government produce goods and services with the aim of the social welfare without any intention of earning profit, ये सारे के सारे गवर्नमेंट के क्या है, फाइनल एक्सपेंडिचर्स में ही काउंट होंगे। अब बच्चे एक पॉइंट समझना होगा आपको कि ग्रॉस, आपके पास में इस चीज को जरा समझिएगा, point number third, point number third क्या है, gross domestic capital formation. Gross domestic capital formation, जरूरी नहीं कि सारे खर्चे जो हैं खाने पीने पे ही हो, कुछ खर्चे सारे, देखिए फाइनल खर्चे दो होते हैं, मेरी बात समझिएगा। फाइनल एक्सपेंडिचर बेसिकली दो तरीके के होते हैं, एक कंजम्पशन कहां पे होता है, कंजम्पशन पे होता है, क्लियर है जी, एक कंजम्पशन पे होता है, और कहां होता है, एक हमारा एक कंजम्पशन पे होता है और बच्चे एक हमारा इन्वेस्टमेंट पे होता है, या फिर फिक्स इन्वेस्टमेंट आप बोल सकते हैं इसको, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट आपको पता है ना, मतलब कि कैपिटल पर। इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं कैपिटल फॉर्मेशन। इसी को हम क्या बोलते हैं, कैपिटल फॉर्मेशन। तो जो फाइनल एक्सपेंडिचर आपके जो है कहाँ होता है, सिर्फ आपका कंजम्पशन पर ही नहीं होता है, बल्कि आपका कैपिटल फॉर्मेशन पर भी होता है, इन्वेस्टमेंट पर भी होता है। मेरी बात समझे नहीं समझे? तो अभी तक तो हमने क्या क्या लिया, पॉइंट नंबर वन में private final consumption expenditure, household और एनजीओ को ले लिया हमने, गवर्नमेंट का भी फाइनल एक तरीके से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ले लिया, गवर्नमेंट का भी हमने ले लिया। लेकिन अभी अब हमारे पास में वो सारा जो कंजम्पशन में खर्चा कर रहे हैं वो सारे खर्चे तो आ गए हैं, लेकिन वो खर्चे कहाँ गए जो कि हमने किस पे इन्वेस्टमेंट के लिए किया था, जो कि मैंने अपनी फैक्ट्री में। अब देखिएगा बात मेरी समझिएगा, मेरी एक चीनी की मिल है, मैं चीनी बनाता हूँ, तो जो गन्ना आया, ग-, गन्ना मैंने खरीदा, चीनी बनाया, मैंने चीनी को बेचा, लोगों ने चीनी खरीदा, लोग ये हो गया हाउस होल्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। तो उसको तो मैंने इंक्लूड कर लिया आपका प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में, उसमें तो वो सारे के सारे जो दुकान वाला है उसकी भी इनकम आ गई, मेरी भी अपनी इनकम आ गई, और मेरे किसान की भी इनकम आ गई है जिससे मैं गन्ना खरीद करके लाया था, उस किसान ने जिसको पीछे पे करा था उसकी भी इनकम आ गई, यहाँ तो इनकम आ गई। लेकिन जो मेरे फैक्ट्री में जो मशीन लगा हुआ है, जिस मशीन को मैं खरीद करके लेकर के आया हूँ, इस मशीन पे खर्चे को, एक्सपेंडिचर को तो आपने मेरा काउंट ही नहीं किया, क्योंकि इस पर जो भाई भैया मेरी अगर मेरी इनकम तो नहीं है इस पर, मैं मानता हूँ मैं मशीन बेचे कुछ कमा नहीं रहा हूँ, लेकिन मेरे पीछे जिसने मुझे मशीन बेची है उसकी इनकम होगी, उससे पीछे जहां से वो लेकर के आया उसकी इनकम होगी, उससे पीछे जिसने इसको, अ, मैन्युफैक्चरिंग करी उसकी इनकम होगी, जो एम्प्लॉय थे उसकी इनकम होगी मशीन के पीछे। तो ऐसे बहुत बहुत बड़ी चेन की इनकम आप छोड़ के चल रहे हो। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहां पर कैपिटल फॉर्मेशन मतलब कि जो इन्वेस्टमेंट पे जो फाइनल एक्सपेंडिचर हो रहा है उसको भी हमें लेना पड़ेगा, और इन्वेस्टमेंट को ही पे को ही हम क्या कहते हैं, कैपिटल फॉर्मेशन कहते हैं। तो थर्ड पॉइंट में मैं आपको क्या समझा रहा हूं, कैपिटल फॉर्मेशन। पहले बताइए आपको समझ में, आप देखिए इतनी बार मैं बोलूंगा और इतना मैं ज्यादा बोलूंगा कि बोलते बोलते आपको जो है आपको फॉर्मेट याद हो जाएगा। हाँ जी, तो यहां पर हमारे पास में क्या है, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। मेरी बात समझिएगा, अब यहीं से एक बात आप थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। ये आपके दो तरीके के होते हैं, एक तो फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन होता है, एक तो क्या होता है, एक फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन होता है, क्लियर है, ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन होता है। फिक्स कैपिटल मतलब समझते हैं ना आप, जिसका लंबे समय तक इस्तेमाल होगा, डेप्रिसिएशन लगेगा लंबे समय तक, capital goods like capital formation, जिसमें क्या होता है, एक तो बिजनेस करता है, फिक्स इन्वेस्टमेंट करती है नहीं करती है, बिजनेस करता है नहीं करता है, अभी मैंने बताया मशीन का। रेजिडेंशियल, लोग अपने घर बनाने के लिए खर्चा नहीं करते क्या, बताओ, आप अपना घर बनाते हो तो उस खर्चे को देखा नहीं, क्योंकि अभी तक आप क्या पकड़ के बैठे हो, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। लेकिन आपने कैपिटल फॉर्मेशन की तरफ ध्यान नहीं दिया, क्योंकि कैपिटल फॉर्मेशन से भी लोगों की, कैपिटल फॉर्मेशन भी लोगों के आय का माध्यम होता है, वो लोगों की इनकम होती है। आप घर बनाते क्या आपके मजदूरों की इनकम नहीं हुई क्या, वो सीमेंट वाले की इनकम नहीं हुई, सीमेंट के जो काम करता है उसकी काम नहीं हुई, जहाँ ईंटें बनता है वहां के मजदूरों की इनकम नहीं हुई। तो अगर मेरे घर के खर्चे को भी लिया जाएगा तो मैं यहाँ पीछे सारी चेन यहाँ पर जोड़ी जाएगी। मेरी बात समझे? तो यहाँ पर क्या है कि ग्रॉस, अ, रेजिडेंशियल कंस्ट्रक्शन इन्वेस्टमेंट ये भी लेना पड़ेगा आपको, और उसके बाद में gross public investment. Gross public investment कौन से इन्वेस्टमेंट है जो सरकार करती है। अब सरकार ने दवाइयां ववाइयां तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर तो ले लिया पॉइंट नंबर टू में, लेकिन जो सरकार जो बिल्डिंग बना रही है अस्पतालों की, जो स्कूलों की बिल्डिंगें बना रही है, अब वो बिल्डिंग बना रही है तो वहां तो वो खर्चा हमने लिया नहीं था कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में, वो तो गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट था। क्लियर है? तो उस चीज को हम क्या कहेंगे, इस चीज को हम क्या कहेंगे, ग्रॉस पब्लिक इन्वेस्टमेंट कह देंगे इसको हम। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो अब आपके पास में कैपिटल फॉर्मेशन करने, अभी तो आपके दिमाग में यही था कि कैपिटल फॉर्मेशन सिर्फ और सिर्फ एक फर्म करती है, भैया हाउस होल्ड भी करता है अपना घर बना करके, सरकार भी करती है, तीनों करती है। तो कौन? Gross business fix investment business करती है, gross residential construction investment household करता है residential, gross public investment government करती है। अब मेरे बात समझिएगा कि लेकिन कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट और भी हैं, कुछ ऐसे फॉर्मेशन और भी है जिसका भी कंजम्पशन भी नहीं हुआ, लोगों की आय भी बनी है। मान लीजिए कि मेरे पास में, आ, एक पहले एक बात को और समझने की कोशिश करें। देखिए मैं धीरे धीरे सारी बात बताता चला जाऊंगा आपको, उम्मीद करता हूं अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप जरूर मुझे उस चीज की तरफ आप लेकर जाएंगे और उसको बारे में जरूर आप मुझसे पूछेंगे। हाँ जी।
कि हम देखिएगा, हम एक्सपेंडिचर मेथड के थ्रू national income काउंट कर रहे हैं। तो खर्चे में तो हमने एक प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ले लिया, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हमने ले लिया है, जिसके अंदर हमने हाउस होल्ड और आपका नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन का भी हमने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ले लिया, गवर्नमेंट का भी ले लिया हमने। अब हम बात कर रहे थे कि सिर्फ और सिर्फ खान पान पे ही खर्चा नहीं होता, इस बात को मैंने बता दिया कि हमारा इन्वेस्टमेंट पे भी खर्चा होता है। अब इन्वेस्टमेंट कौन-कौन करता है? अगर आपको लगता है कि सिर्फ एक फर्म करती है, तो मैंने आपको ये बात भी क्लियर कर दी कि इन्वेस्टमेंट करने के मामले में फर्म तो है ही, लेकिन गवर्नमेंट भी करती है, जैसे कि सरकारी बिल्डिंग बना देती है, सरकारी अस्पताल बना देती है। तो सरकार ने जो खर्चा किया, जो उस पर लेबर मजदूरी से जो काम करवाया सरकार ने, तो वहाँ पर उनकी आमदनी हुई या नहीं हुई? सरकार का आपने कंजम्पशन तो देख लिया, आपने ये तो देख लिया कि इस साल जो दवाई मिल रही है ये, ये गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, इसमें जो दवाइयाँ बनाने का खर्चा तो आया ही होगा, तो वो, वो आपके पास पे आमदनी तो आपके पास में आ चुकी है, लेकिन जो सरकार ने उस साल बिल्डिंग बनाया, कंस्ट्रक्शन का काम करा, उससे भी तो मजदूरों को तनख्वाह बांटी गई थी। वो सीमेंट फैक्ट्री वाले में जो है, जो ईंट भट्टी वाले जो हैं, बदरपुर वाले जो है, जो फैक्ट्रियाँ हैं, वहाँ तक वो पैसा पहुँचता है, उन सबकी एक चेन है, उसकी भी आय होगी, वो आय तो आपने जोड़ा ही नहीं था ना। इसलिए हमने क्या करा कि इन्वेस्टमेंट भी होता है, तो उस इन्वेस्टमेंट का क्या नाम दिया था? उस इन्वेस्टमेंट का नाम हमने दिया था ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। अब दो तरीके की इन्वेस्टमेंट होता है, एक तो होता है सेम चीज है, gross domestic capital formation same है, बट क्या ग्रॉस डोमेस्टिक या फिर gross domestic fix capital formation, gross या फिर फिक्स, या बस एक चीज आ गया, क्या यहाँ पर फिक्स आ गया।
फिक्स्ड में वो चीज इसका लंबे समय तक बार बार इस्तेमाल में लाया जाएगा, लाइक बिल्डिंग, स्कूल। लेकिन आप ये भूल जाइए कि सिर्फ ये बिजनेस करता है, बिजनेस के साथ साथ ये कौन करती है, एक परिवार भी करता है। अगर आपने मकान बनाया एक परिवार का तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ले लिया, लेकिन एक परिवार ने वो खर्चे जो कि मकान बनाने में किया उसको आपने लिया ही नहीं अभी तक, लेकिन उससे भी तो लोगों की आय बनी है ना। अरे आपकी आय नहीं बनी, किसी और की तो बनी है। आपका एक्सपेंडिचर लेंगे तो बाकी सबकी इनकम तो जुड़ जाएगी पीछे तक। तो एक परिवार का भी लेना पड़ेगा, सरकार का भी लेना पड़ेगा, ये बात तो समझ में आया। लेकिन अब आपको समझना होगा कि ये चेंज इन स्टॉक क्या है, इस बात को भी समझते हैं कि एग्जाम्पल समझते हैं, मैंने भी समझाया भी था, दोबारा से पूरा एग्जाम्पल लेता हूं मैं। क्या है, मैं सुबह सुबह अपने दुकान को, आज मान लीजिए मैं एक दुकानदार हूं, मेरी मिठाई की दुकान है और सुबह सुबह मैंने अपनी दुकान खोली, मैं दुकान ओपन करा और मैं अपनी दुकान में, पूरी दुकान खाली तो रहेगा नहीं, जाहिर सी बात है, मैं उसमें मैं देखता हूँ माल पड़ा हुआ है, मतलब कि मिठाई या समोसे जो भी है, हजार रुपए का पड़ा हुआ है, जो मैंने शटर खोल के देखा, ये मेरे लिए ओपनिंग स्टॉक है, ओपन करने वक्त जो मैंने देखा, ठीक है। अब पूरे दिन माल बनता रहा, बिकता रहा, मलता बनता रहा, बिकता रहा, तो मुझे उसकी चिंता नहीं है कितना बना कितना बिका, क्योंकि मैं एक हाउस होल्ड का फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर लेकर के चल रहा हूं। एक हाउस होल्ड ने अगर समोसा खरीदा होगा तो वो भी मेरा इंक्लूड हो चुका है, तो मुझे इसकी चिंता नहीं है, इस बात को समझिएगा, क्लियर है। मैं जब रात को मैं बंद कर रहा हूं अपनी दुकान तो मैं देख रहा हूं कि पच्चीस सौ रुपए का माल पड़ा हुआ है, तो हजार का तो खैर सुबह पड़ा था, पच्चीस सौ रात का माल पड़ा हुआ है, तो कितना एडिशन हुआ? ये पंद्रह सौ का माल जो बना है ये बिका नहीं दिन में, जब ये बिका ही नहीं तो किसी हाउस होल्ड ने कंजम्पशन ही नहीं करा, तो उसे कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में तो गया नहीं होगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये लोगों की आमदनी तो बनी है ना। अगर पंद्रह सौ का मेरा माल पड़ा हुआ है, सेलिंग प्राइस वाला नहीं जो मैंने बनाया है उसकी बात बता रहा हूँ मैं, ये पंद्रह सौ का माल मेरा से पड़ा हुआ है, तो पंद्रह सौ के जो माल है जो मैंने पेमेंट तो करी है ना पीछे, फ्री में तो मैंने बनाया नहीं होगा, तो लेकिन उसकी तो भैया इसमें आमदनी है ना, लेकिन ये अभी कहीं भी नहीं जुड़ा हुआ ये, इसको हम क्या बोलेंगे, ये क्लोजिंग स्टॉक है ना, इतना पड़ा इतना स्टार्टिंग था, तो मतलब कि closing stock minus opening stock, हम इसको क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं change in stock, change in stock. Clear है, कितना है, पंद्रह सौ रुपए। तो चेंज इन स्टॉक को भी लेना जरूरी हो जाता है क्योंकि वो किसी भी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के अंदर नहीं जाता है, लेकिन उस पे, उस पे किया गया खर्चा होता है, वो भी किसी की आमदनी बनती है, इसलिए चेंज इन स्टॉक को लेना जरूरी है। लेकिन चेंज इन स्टॉक क्या होता है, ये फिक्स नहीं होता है, वेरिएबल होता है, ये सालों साल नहीं रहने वाला है, मेरी बात समझे। तो यहाँ पर ओपनिंग स्टॉक का मतलब वो जो कि एक अप्रैल को आपके पास में स्टॉक पड़ा हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक वो जो कि आपको इकतीस मार्च को स्टॉक आपके पास में पड़ा रहेगा। तो क्लोजिंग माइनस ओपनिंग कर दोगे तो वो स्टॉक, वो माल जो आपने इस पे खर्चा कर दिया, लोगों की आमदनी हो गई है, पर अभी तक इसकी गिनती कहीं नहीं हुई है, तो चेंज इन स्टॉक को ले लेने से वो इनकम गिनती शामिल हो जाएगी। मेरी बात समझे, क्लियर है। अब आप इस बात को बड़ी गंभीरता से समझने की कोशिश कीजिए, क्या कि अगर आपके पास में ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन है, मतलब फिक्स वर्ड नहीं है, तो आपको कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास में फिक्स वर्ड आ गया तो आपको चेंज इन स्टॉक लेना पड़ेगा, और चेंज इन स्टॉक नहीं दिया हुआ तो उसको बनाना पड़ेगा closing stock minus opening stock. और अगर आपके पास में ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन भी नहीं है तो वो भी बनाओगे, क्लियर है। Capital formation by household, by government and by फर्म। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो ये दे दे तो अच्छी बात है, अगर ये दे दिया तो आपको ये भी लेना पड़ेगा, ये नहीं दिया हुआ है तो इससे बनाना पड़ेगा, अगर ये नहीं दिया हुआ तो आपको इस तरीके से आपका ये बनेगा। मेरी बात समझे नहीं समझे? क्लियर है जी? तो अभी तक हमने तीन पॉइंट ले लिए, फाइनल प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जिसमें हाउस होल्ड और नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन भी था, उसके बाद प्राइवेट, उसके बाद सॉरी, उसके बाद गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, दो दूसरा पॉइंट। तीसरा ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन, अगर fix capital formation plus change in stock, fix capital formation by three sector and change in stock equals to closing stock minus opening stock. ये बात समझ में आपको आई नहीं आई? क्लियर है? आपके मन में अब एक सवाल है कि सर आपने स्टार्टिंग में एक बात कही थी, अभी तो इतना फॉर्मेट हम पढ़ चुके, अभी तक आपने इस बात का जवाब नहीं दिया कि सर हमारा फॉर्मेट हमें जीडीपी एट एमपी निकाल के देगा या फिर हमारा फॉर्मेट एनडीपी एट एमपी निकाल के देगा, क्योंकि आपने कहा था इन दोनों में से कोई एक निकाल के देगा, लेकिन रहेगा एमपी पर ही। तो सर ये बता दीजिए बस हमें आप कि निकाल के देगा क्या। बच्चे ये डिपेंड किस बात पे करेगा, ये डिपेंड इस बात थर्ड पॉइंट पे करेगा, ध्यान रखिएगा। अगर थर्ड पॉइंट में यहाँ ग्रॉस है ना, ग्रॉस, तो आपका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट आएगा, जीडीपी आएगा। अगर यहाँ पर ये ग्रॉस की जगह पर अगर ये आपका नेट होगा ना, ये अगर आपका नेट होगा, मेरी बात समझे, क्लियर है, ये अगर नेट होगा तो बच्चे आपका फिर जीडीपी नहीं आया है, फिर आपने क्या निकाला हुआ है, फिर आपने क्योंकि ऑलवेज ऑल्सो डेप्रिसिएशन माइनस करके आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है, तो आपने क्या निकाला वहां, वहां पर, वहां पर आपने NDP at FC, NDP at MP ही नहीं है तो मार्केट प्राइस पर आपने एनडीपी निकाला हुआ है। बात समझे? तो आपको थर्ड पॉइंट पे डिपेंड करेगा कि आपने जो निकाला वो जीडीपी एट एमपी या NDP at MP. Third point में अगर ग्रॉस वर्ड यूज हो रहा है तो वहां पर इसका मतलब ये है कैपिटल फॉर्मेशन में ग्रॉस वर्ड यूज हो रहा है, इसका मतलब आपने जीडीपी एट एमपी निकाला है। अगर वहां पे ग्रॉस वर्ड यूज नहीं होकर के नेट वर्ड यूज हो रहा है, इसका मतलब आपने एनडीपी एट आपका एमपी निकाला है। भैया ये बात समझ में आपको आई या नहीं, बताइए जरा, क्लियर है? समझ में आया अब आपको? ये छोटी छोटी बारीकी हर बच्चा नहीं उसको पकड़ते हैं तो पेपर में गड़बड़ होती है। अब लास्ट भैया सिर्फ आपको लगता है क्या कि ये बस तीनों ही कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करेंगे बात बन जाए? हेलो, ठीक है, हाँ जी जरा बताएं आप, यहां तो समझ में आपको है, लेकिन आप ये मत सोचिए कि सिर्फ तीन सेक्टर ही हैं जो कि कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, विदेशी भी तो आकर के एक्सपेंडिचर करते हैं, हमारे लोग की आय बनती है, मेरी बात समझे, लेकिन हम भी तो कम नहीं है, हम भी तो विदेश जाके खर्च करते हैं। तो चौथा पॉइंट एंड लास्ट पॉइंट आपका क्या है, आपका नेट एक्सपोर्ट है, चौथा पॉइंट, जिसको कैसे बनाओगे, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, मतलब इतने रुपए हमारे पास में आए और इतने रुपए हम एक्सपोर्ट जब हम बेचते हैं तब होता है, तो उससे पैसा आता है, इंपोर्ट जब खरीदते हैं तब होता है, उससे पैसा जाता है, तो इतने पैसे आए इतने गए, तो इतना पैसा हमारे भारत में रह गया, लोगों की कहीं ना कहीं आमदनी बनी है। तो अब आप देखिएगा पूरा आपको इस रिवीजन के लिए, बस क्विक रिवीजन के लिए ये काफी है। क्या private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation, ये आपके पास में gross fixed capital formation plus inventory investment, इसी को चेंज इन स्टॉक कहते हैं। और इसको कैसे बनाते हैं आपको पता है कि इसके भी अपने तीन पॉइंट हैं। और आपका नेट एक्सपोर्ट, सीधी सी बात है। बात समझ में आपको अगर आ गई है तो आप हर हर महादेव को कहते हुए आगे बढ़िए थोड़ा सा। मेरा माइक भी इतने में चार्ज हो रहा है, अगर उसको यहाँ ना कनेक्ट करके,
एक्सपेंडिचर इसमें
चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास में
हाउस होल्ड है, एनजीओ है, तो ये बिजनेस और गवर्नमेंट।
बोलिए बोलिए बोलिए, नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे, बच्चे आगे दूसरी क्लास के, इसी क्वेश्चन को रिपीट करूंगा नेक्स्ट क्लास में।
ठीक है सर, नेक्स्ट। ठीक है सर। ठीक है सर।
ठीक, नेक्स्ट क्लास में दोबारा करेंगे इस क्वेश्चन को आराम से, अभी टाइम का प्रेशर है।